हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर GST में एक लेटेस्ट जजमेंट आया है। वो जजमेंट जो है वो GST में काफी बड़ी रिलीफ प्रोवाइड करने वाला है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। ये जो जजमेंट है रिसेंटली जो है प्रोनाउंस किया गया है। इसमें क्या है, जो GST नंबर है, एक एसएससी का GST नंबर जो है वो रेट्रोस्पेक्टिव डेट से कैंसिल कर दिया गया और यहाँ पर उसी के लिए पिटीशन फाइल हुई कि सर ये जो शो कॉज नोटिस है उसके साथ साथ जो ऑर्डर पास किया गया है उन दोनों को चैलेंज करते हुए कहा है सर इनको क्वैश कर दिया जाए। ठीक है, अब यहाँ पर जो है दो पर्सपेक्टिव से यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है। पहला पर्सपेक्टिव क्या है कि जो सेलर है उसने जो भी अपने गुड्स या सर्विस की अगर सेल की होगी तो उस केस में अगर उसका जो ITC है किसी अदर पर्सन ने क्लेम किया होगा बी टू बी के केस में, तो उन सभी के पास Notice चले जाएंगे, उनकी जो डिमांड है वो आ जाएंगी। तो उस केस में डबल लॉस हो जाएगा। इस पर्सन ने अपना GST पे कर दिया, सामने वाले ने जो है उसका क्लेम ले लिया, लेकिन रेट्रोस्पेक्टिव कैंसिल होने की वजह से वो सभी पर्सन को Notice आएंगे कि आप ये GST जो है विद इंटरेस्ट जमा करें। एक तो ये पर्सपेक्टिव हो गया। दूसरा पर्सपेक्टिव ये हो गया कि जो ये पर्सन है अगर इसका GST जो है बैकडेट से कैंसिल हो जाता है तो कल को फर्दर अगर ये फिर से नई GST को अप्लाई करते हैं तो उसमें भी इनकी जो है क्वेरी रेज होगी कि सर आपके पर्टिकुलर GST की जो है वो बैकडेट से कैंसिलेशन है, इसकी जो लाइबिलिटीज हैं, इसके जो टैक्स हैं, उनकी लाइबिलिटी अभी एज इट इज बाकी है, उसमें भी प्रॉब्लम आएगी। तो दोनों पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो यहाँ पर जो एसएससी के फेवर में डिसीजन आया है ये काफी बड़ी रिलीफ प्रोवाइड करने वाला है। और अगर आपको भी GST में कैंसिलेशन के Notice आ रहे हैं या ITC में मिसमैच के Notice आए हैं कि सर आपने एक ITC क्लेम किया है और उसका जो GST नंबर है बैकडेटेड कैंसिल है, दोनों में यहाँ पर काफी बड़ी रिलैक्सेशन प्रोवाइड होगी। पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आपको भी पॉइंट लिखने में काफी हेल्प मिलेगी जब आप अपने Reply को सबमिट करेंगे। या जो है आप जो है प्रॉपर ऑफिसर को सबमिट कर रहे हो या फिर अगर आप अपील फाइल कर रहे हो, दोनों में आपको यहाँ पर काफी हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पर जो है GST नंबर है एक पर्टिकुलर, इस पर्सन का GST जो है वो रजिस्ट्रेशन है, उसने पेटिशनर ने GST ऑब्टेन किया, उसके बाद जो है वो सप्लाई करते थे प्लास्टिक ग्रेन्यूल्स एंड पीवीसी दाना। उनके बाद शोकॉज नोटिस आया टेंथ ऑफ जुलाई 2023 को। इसमें जो है कैंसिलेशन के लिए कहा गया सेक्शन 29 सब सेक्शन 2 की क्लोज ई में पावर है कि रजिस्ट्रेशन जो है वो अगर गलत तरीके से ऑब्टेन किया गया, फ्रॉड, विलफुल विल मिसस्टेटमेंट या फिर सप्रेशन ऑफ फैक्ट के थ्रू अगर किसी ने GST नंबर लिया है तो प्रॉपर ऑफिसर के पास पावर है वो उसको कैंसिल कर सकते हैं। Petitioner was directed to appear before the undersigned of show cause notice. उसमें कहा गया है कि 7 दिन के अंदर Reply सबमिट कीजिए और यहाँ पर पर्टिकुलरली आपको अपीयर भी होना है। Subsequently cancellation order उसके बाद जो है कैंसिलेशन ऑर्डर पास कर दिया गया। अब has been passed cancelling the registration of petitioner retrospectively कर दिया गया है थर्टीन ऑफ मई 2022। ठीक है, जो अथॉरिटी है उसने जिस प्रोविजन का यूज किया उसके बारे में भी यहाँ पर प्रॉपरली बताया है कि ये जो रजिस्ट्रेशन है वो ऐसा लगता है कि ये फ्रॉड या विलफुल फिल्म है स्टेटमेंट के थ्रू यहाँ पर जो है लिया गया है। शो कॉज नोटिस में कुछ ऐसा भी यहाँ पर स्पेसिफाई नहीं किया गया कि पेटिशनर ने क्या फ्रॉड किया है, क्या फ्रॉड किया है, क्या विलफुल फिल स्टेटमेंट यहाँ पर है या फिर जो है सप्रेशन ऑफ फैक्ट है। ऐसा क्या है कि जिसकी वजह से यहाँ पर जो है जीएसटी को बैक डेट से कैंसिल करने की रिक्वायरमेंट आ गई। There are no details of any alleged fraud, wilful misstatement और suppression of fact in the show cause notice, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया। और शो कॉज नोटिस जो भेजा गया उसमें जो है ये भी नहीं लिखा गया कि, अ, इसमें रीजन क्या है, कि डिटेल्स रीजन यहाँ पर अपलोड नहीं किए गए कि क्या एविडेंस है कि जिसकी वजह से ये कैंसिलेशन होगा रेट्रोस्पेक्टिवली, ये भी यहाँ पर नहीं बताया गया। Show cause notice further require the petitioner to appear before the undersigned notice. However, the show cause notice does not even have the name, designation or office of the issuing authority. तो देखिए यहाँ पर जो है ये भी एक पॉइंट आता है कि जब सेंटर से इशू होता है, मोस्टली इसमें सेंटर वाले जो नोटिस है उनमें प्रॉब्लम है। यहाँ पर क्या प्रॉब्लम देखी जा रही है कि वहाँ पर जो है नेम, डेजिग्नेशन और ऑफिस का नहीं पता रहता कि वहाँ पर कहाँ पर अपीयर होना है। कि स्टेट वाले जो नोटिस आते हैं उसमें क्लियरली लिखा था, सब कुछ मेंशन होता है। सेंटर वाले नो-, नोटिस में भी काफी हद तक यहाँ पर, अ, काफी बार ऐसा होता है कि नेम, डेजिग्नेशन, ऑफिस सब कुछ लिखा है, और लेकिन काफी बार जो है वो प्लेन नोटिस आ जाता है। Who could be treated as the undersigned before from, किस किसके यहाँ पर जो है, अ, किसके सामने जो है पेटिशनर को प्रेजेंट होना था उस केस के regarding. The show cause notice is completely brief of any details. The, uh, further the show cause notice also does not put the petitioner to notice that the registration जो है वो बैक डेट से कैंसिल हो जाएगा, ऐसा भी नहीं लिखा हुआ था। The order of cancellation registration passed हुआ जिसमें इस वाले शो कॉज का नोटिस का जो है रेफरेंस दिया गया है, and then state that the effective date ये होगी। There is no reason mention in the order. जब ऑर्डर पास किया गया तो उसमें कोई रीजन ही नहीं लिखा गया। The order is completely brief of any reasoning details और discussion and simply critic one line order. उसमें एक सिंपल ऑर्डर था कि इस डेट से कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इस टाइप के जो जजमेंट आ रहे हैं उसमें जो है रेस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ रही है प्रॉपर ऑफिसर की कि वो स्पीकिंग ऑर्डर पास करें और हर ऑर्डर में प्रॉपर डिटेल्स दें कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। In the view of above neither the show cause notice nor the order of cancellation are sustainable. तो यहाँ पर ये चीज देखी गई है कि वो शो कॉज नोटिस भी और जो ऑर्डर पास किया गया वो दोनों ही सस्टेन नहीं करेंगे।
और इस तरह से जो है वो रिक्वेस्ट की गई है कि सर आप जो है इन Notice को और जो ऑर्डर है दोनों को क्वैश किया जाए, ठीक है। जो रेस्पोंडेंट है उन्होंने जो है डिपार्टमेंट की तरफ से लर्न काउंसिल है उन्होंने सबमिट किया कि सर जो ऑनलाइन पोर्टल है उस पर ये डिटेल अवेलेबल है, वो एक्सेसिबल है, एसएससी उन पर जो है डिटेल चेक कर सकता है। Reason in support of the show cause notice कि Notice में जो है वो लिखा गया था लेकिन ऑर्डर में नहीं लिखा गया, ठीक है, ये यहाँ पर कह रहे हैं When the authority issue a show cause notice and an order of cancellation, the show cause notice and order of cancellation should be self-contained and should contain the requisite details of allegation. When the assessee receives a show cause notice, the assessee should not require to visit any other website. कि जब एक बार Notice मिल गया तो उसको किसी अदर वेबसाइट को पर जाने की रिक्वायरमेंट नहीं थी to ascertain the reason. Further, we may note that the neither the show cause notice nor the order impugned herein specify the assessee has to visit the portal to find out the reason. तो ये कहना है कि जो पोर्टल है उस पर जाकर उन्होंने रीजन चेक करने थे। Learned counsel from the respondent further submitted that the though the reasons are mentioned in the online portal but the same are not reflected in show cause notice. उन्होंने कहा कि सर जो पोर्टल है उस पर तो वो रीजन दिख रहे हैं, लेकिन जो प्रिंट आउट है मतलब जो शो कॉज Notice और ऑर्डर आया है उस पर वो रीजन नहीं है। The authorities are directed to rectify the error in the portal so that the show cause notice order are self-contained and assessee do not visit any other portal for determining the reason. तो यहाँ पर ये कहा गया है, उनको डायरेक्ट किया गया है कि पोर्टल में जो भी ये प्रॉब्लम है उसको रेक्टिफाई किया जाए, शो कॉज Notice या ऑर्डर जो भी पास हो रहे हैं उसमें डिटेल्ड रीजनिंग होना जरूरी है। Further, in case there is any requirement of visiting the online portal, the notice order as the case may be should clearly indicate. और यहाँ पर यह पॉइंट निकल के आ रहा है कि सर अगर आपने Notice या ऑर्डर भेजा है तो उसमें यह भी लिखिए कि आप एक बार जीएसटी पोर्टल पर जाकर चेक कर लीजिए कि रीजन क्या है। यहाँ पर यह भी पॉइंट कहा गया है, तो एक यहाँ पर ये स्पेशल पॉइंट निकल के आया है इस जजमेंट से। Indicate that the assessee has to visit the portal for further details and clarification. The contention of respondent for holding that the registration has been obtained by fraud will fulfill misstatement and suppression of fact is that the inspector had submitted a report. उनका ऐसा कहना था कि जो इंस्पेक्टर है उसने विजिट किया है और जो एड्रेस है वो ट्रेसेबल नहीं है। Learned counsel from the petitioner submitted that the petitioner is very much existing at the address at which the firm has been registered and is even present in today. उनकी तरफ से ये कहना था, जो डिपार्टमेंट की तरफ से लर्न काउंसिल है उनका कहना था कि इंस्पेक्टर ने विजिट किया और फर्म का एड्रेस जो है ट्रेसेबल नहीं था, जबकि जो पेटिशनर के तरफ से लर्न काउंसिल है उन्होंने कहा कि सर बिजनेस एग्जिस्ट करता है, फर्म का एड्रेस वैलिड है और वो प्रेजेंट भी करता है। He submit that the petitioner has requested the authority to revisit the premises to ascertain as to whether the Address is existing or not. उन्होंने कहा कि सर ये पेटिशनर रिक्वेस्ट करता है अथॉरिटी से कि सर आप एक बार दोबारा से रिपीट कर लीजिए। उसने जो है रिक्वेस्ट भी सबमिट की। देखिए यहाँ पर एक से एक पॉइंट निकल के आ रहे हैं, मतलब ये प्रैक्टिकल एस्पेक्ट आ रहा है आपके सामने कि GST में क्या प्रॉब्लम आ रही है। GST में जो, अ, पेटिशनर है या फिर टैक्स पेयर है, उसने रिक्वेस्ट भी किया, उसने सबमिट भी किया लेटर। यहाँ पर जो है एविडेंस होना जरूरी है। तो अगर आपके केस में भी ऐसा होता है, आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं तो आप उसके लिए लेटर बनाएँ और उसकी रिसीविंग जरूर कराएँ। And till date no officer has visit the premises of the petitioner. तो उन्होंने कहा कि सर हमने सबमिट किया हुआ है लेटर, लेकिन अभी तक कोई भी वेरिफिकेशन करने के लिए नहीं आए हुए हैं, प्रॉपर ऑफिसर नहीं आए। इस सबमिट सबमिट किया कि एप्लीकेशन जो है वो revocation of cancellation was filed as far back as 13th of September 2023 and till date has not been decided. उन्होंने कहा कि सर हमने इसके लिए जो है रिवोकेशन की एप्लीकेशन भी फाइल की हुई है, लेकिन अभी तक भी इसके लिए डिसीजन नहीं आया है। तो देखिए यहाँ पर कितने माइनर माइनर और प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स पर पिटिशन फाइल हो रही हैं और उनके जजमेंट जो है वो एसएससी के फेवर में भी आ रहे हैं। Learned counsel from the respondent submit that the next order of the hearing before the concerned authority on the application for revocation of cancellation is 11th of Jan 2024. उन्होंने कहा, अ, डिपार्टमेंट की तरफ से कि सर उसके लिए जो है हियरिंग की डेट लगाई गई है। Since we have that the show cause notice and the order of cancellation are brief of any detail and are not sustainable, no purpose would be served in awaiting the outcome of the hearing on the application of the revocation of cancellation. Since the very foundation of the proceeding that the show cause notice is defective, further proceedings thereon shall be vitiated. इसमें यहाँ पर ये कहना है कि जब आपने जो शो कॉज नोटिस और जो ऑर्डर भेजा है उनकी डिटेल्स ही सस्टेनेबल नहीं है, तो उस केस में जो, जो उसकी आउटकम्स आएगी वो कैसे सस्टेन करेगी, क्योंकि जो ऑर्डर या जो नोटिस पहले भेजे गए हैं उन्हीं, वो, उन्हीं को यहाँ पर डिफेक्टिव कहा गया है। उसके बाद यहाँ पर जो है सेक्शन 29 सबसेक्शन 2 के लिए जो स्पेसिफाइड प्रोविजन है वो बताए गए हैं कि प्रॉपर ऑफिसर जो है GST कैंसिल कर सकते हैं रेट्रोस्पेक्टिव डेट से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर उन्हें ऐसा लगता है कि इसको जो है बैक डेट से कैंसिल करना चाहिए, उसके केस में क्या है, यहाँ पर जो है केवल प्रॉपर ऑफिसर का खुद से सेटिस्फाई होना जरूरी नहीं है, लेकिन उनके पास एक क्राइटेरिया होना चाहिए, उनके पास ऐसा करने के प्रॉपर रीजंस भी होना जरूरी है। क्योंकि अगर वो अपनी मर्जी से ऐसे किसी का भी कैंसिल कर देंगे तो उसकी वजह से क्या होगा, जो भी सप्लाईज की गई हैं, ठीक है, वो सप्लाई जो है जिसको भी वो सप्लाई की गई है वो सारी की सारी सप्लाई जो जिन्होंने वो आईटीसी क्लेम किया है उसको प्रॉब्लम आ जाएगी। इसकी वजह से क्या है, टैक्स पेयर ने केवल अगर रिटर्न फाइल नहीं की कुछ पीरियड का, इसका मतलब ये नहीं है कि उसको बैकडेट से कैंसिल किया जाए। और यहाँ पर उस पॉइंट को भी कंसीडर किया गया है जो इससे पहले केस लॉ आए हैं, उसमें भी ये चीज लिखी गई थी कि अगर रिटर्न फाइल नहीं हुई तब भी केवल जो है GST को कैंसिल नहीं करना चाहिए। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह कहा गया है कि जो जीएसटी है वो फ्रॉड तरीके से लिया गया था। दोनों में फर्क है, बट लेकिन फिर भी यहाँ पर ये चीज कहा, इस चीज को मेंशन किया गया है कि केवल रिटर्न ना फाइल करने की वजह से भी जीएसटी कैंसिल होना जरूरी नहीं है। उस केस में भी प्रॉपर ऑफिसर को ये चीज मेंशन करनी पड़ेगी, स्पीकिंग ऑर्डर पास करना पड़ेगा कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर यह भी जरूरी है कि उनके ऐसा करने से जो कैंसिलिंग टैक्स पेयर रजिस्ट्रेशन है, मतलब जिसका जीएसटी कैंसिल हो रहा है, उसके जो कस्टमर्स हैं उनको जो आईटीसी है वो नहीं मिलेगा। ठीक है, although we don't consider it is opposite to the examine the aspect, but assuming that the respondent contention in this regard is correct, it will follow the proper officer is also required to consider the aspect while passing the order. तो यहाँ पर ये चीज जो है सबसे ज्यादा यहाँ पर इस चीज पर जोर दिया गया है कि जब भी प्रॉपर ऑफिसर कोई भी ऑर्डर पास करे जीएसटी कैंसिल करने का रेट्रोस्पेक्टिव वाला, तो उनको ये पॉइंट भी अपने माइंड में रखना चाहिए कि कल को जो कस्टमर है टैक्स पेयर के, उनको भी काफी प्रॉब्लम, बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर आएगी। वैसे tax payer registration can be cancelled with retrospective effect only where the such consequences are intended and warranted. तो यहाँ पर बैक डेट से रेट्रोस्पेक्टिवली तभी जब, जब ज्यादा ही यहाँ पर रिक्वायरमेंट आ जाए उस केस में उन कंसिक्वेंस को ध्यान रखते हुए ही कैंसिल किया जाए। In view of the above, the impugned show cause notice as well as the order of cancellation both are set aside. Petition allow की गई, ऑर्डर को सेट असाइड कर दिया गया, इसका मतलब ये जो है क्वैश कर दिया गया, रद्द कर दिया गया है। लेकिन जीएसटी डिपार्टमेंट को फिर भी पावर दी गई है कि वो प्रॉपर अपॉर्चुनिटी देते हुए उनके जीएसटी को बैकडेट से कैंसिल ना करके प्रॉपर उनको नोटिस सर्व करे, proper opportunity of being heard provide करे। उसके बाद अगर उनके पास ये एविडेंस प्रूव हो जाते हैं कि नहीं ऐसा करना जरूरी है, तब वो ऐसा कर सकते हैं। फिर भी यहाँ पर लॉ को जो है पावर में रखते हुए ऑफिसर को, प्रॉपर ऑफिसर को पावर दी गई है कि जब सब एविडेंस होने के बाद भी अगर उनको ऐसा लगता है कि यहाँ पर पेटिशनर का कहना है कि सर बिजनेस एक्टिव है, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं है, आप वेरीफाई करा लीजिए, कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तो उसके बाद भी अगर प्रॉपर ऑफिसर को लगता है तो वो कर सकते हैं। यहाँ पर ये चीज जो है, अ, जो एक्ट में लिखी हुई पॉइंट्स हैं उनको सिक्योर किया गया है। तो ये था आज का जजमेंट, इसको शेयर जरूर कीजिएगा। दोनों पर्सपेक्टिव से काफी यहाँ पर बड़ी रिलीफ प्रोवाइड की गई है। इसी टाइप के लेटेस्ट जजमेंट मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। जीएसटी Income Tax से काफी सारे वीडियोज बेसिक अपडेट के साथ यहाँ पर आते रहते हैं। चैनल का पर्पस जो है फुल्ली एजुकेशनल है। चैनल पर वीडियो देख के आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा। ये वीडियो देखने के लिए।